समंदर में बढ़ेगी ताकत, भारत नौसेना के लिए फ्रांस से खरीदेगा 26 राफेल एयरक्राफ्ट। इंडियन नेवी और भारत सरकार यह सुनिश्चित करने के लिए फास्ट ट्रैक मोड में काम कर रही है कि अधिग्रहण अनुबंध पर जल्द से जल्द हस्ताक्षर किए जाएं और नौसेना को ये 26 राफेल लड़ाकू विमान जल्द से जल्द मिलें। रक्षा मंत्रालय ने जुलाई में फ्रांस से नेवी राफेल लड़ाकू विमानों की खरीद को मंजूरी दी थी। समंदर में आने वाले समय में भारत की ताकत और बढ़ेगी। भारतीय नौसेना के बेड़े में 26 राफेल लड़ाकू विमान और शामिल हो जाएंगे। भारत फ्रांस से इन विमानों को खरीदने के लिए फ्रांस सरकार को रिक्वेस्ट भेज दी है। बता दें कि रक्षा मंत्रालय ने जुलाई में फ्रांस से नेवी राफेल लड़ाकू विमानों की खरीद को मंजूरी दी थी। नेवी राफेल लड़ाकू विमान से इंडियन नेवी के सैन्य कौशल को और बढ़ावा मिलेगा। भारत ने 26 राफेल लड़ाकू विमान को खरीदने के अपने फैसले के बारे में फ्रांस सरकार को औपचारिक रूप से सूचित कर दिया है। भारतीय नौसेना और भारत सरकार यह सुनिश्चित करने के लिए फास्ट ट्रैक मोड में काम कर रही है कि अधिग्रहण अनुबंध पर जल्द से जल्द हस्ताक्षर किए जाएं और नौसेना को राफेल लड़ाकू विमान जल्द से जल्द मिलें। समंदर में बढ़ेगी भारत की ताकत। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की हाल की पेरिस यात्रा के दौरान राफेल नेवी एयरक्राफ्ट की खरीद का मुद्दा उठा था। भारतीय नौसेना के बेड़े में इन 26 एयरक्राफ्ट के शामिल होने के बाद निश्चित रूप से समंदर में हमारी शक्ति बढ़ेगी। सूत्रों ने बताया कि रक्षा मंत्रालय को फ्रांसीसी पक्ष से प्रतिक्रिया मिलने के बाद इसके प्राइस और अन्य डिटेल्स पर बातचीत होने की उम्मीद है। 5.5 बिलियन यूरो के विमान सौदे को मंजूरी प्रस्ताव के मुताबिक भारतीय नौसेना को चार ट्रेनर विमानों के साथ 22 सिंगल सीटेड राफेल मरीन विमान मिलेंगे। विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रमादित्य और विक्रांत मिग उनतीस का संचालन कर रहे हैं और दोनों वाहकों पर परिचालन के लिए राफेल की जरूरत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की फ्रांस यात्रा से ठीक पहले रक्षा अधिग्रहण परिषद ने लगभग 5.5 बिलियन यूरो के विमान सौदे को मंजूरी दे दी थी। आधुनिक हथियारों से लैस है राफेल लड़ाकू विमान। तमाम तरह के आधुनिक हथियारों से लैस राफेल लड़ाकू विमान में एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है और यह एक 4.5 जनरेशन वाला लड़ाकू विमान है। राफेल लड़ाकू विमानों में चौहत्तर किलो न्यूटन के थ्रस्ट वाले दो A M I D N three Safran engine दिए गए हैं। ये फाइटर जेट एक दूसरे की उड़ान के दौरान मदद कर सकते हैं। राफेल फाइटर जेट एक विमान से दूसरे विमान को ईंधन देने में भी सक्षम होते हैं। राफेल करीब 2222 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार और 50,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ सकता है। राफेल एक बार में कई तरह की मिसाइलें ले जा सकते हैं। यह एक बार में लगभग 3700 किलोमीटर तक बैठ सकता है और इस रेंज को mid air refuelling mid air refuelling के साथ बढ़ाया भी जा सकता है।
राफेल एक बार में कई तरह की मिसाइलें ले जा सकते हैं। यह हवा से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल है। तकरीबन 150 किमी दूर से दुश्मन के विमानों को निशाना बना सकती है। इससे पहले कि दुश्मन के विमान भारतीय विमानों के करीब पहुंचे, यह मिसाइल उनका विमानों को नष्ट कर सकती है। राफेल में मौजूद यह मिसाइल प्रणाली हवा से हवा में मार करने वाली प्रणाली है और इससे 100 किलोमीटर दूरी तक फायर किया जा सकता है। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।